ब्लैक बॉक्स में दो कॉंपोनेंट्स होते हैं पहला है फ्लाइट डेटा रिकॉड़र जिसमें फ्लाइट पार्फ, एरक्राफ लोकेशन, एर स्पीड, इंजन और एग्सॉस्ट का टेंप्रेचर जैसे के डेटा स्टोर होते हैं ब्लैक बॉक्स एरक्राफ के टेल पर रहता है क्योंकि क्रैश होने पर इस पार्ट के सेफ रहने की ज्यादा पॉसिबिलिटीज होती है ब्लैक बॉक्स हैवी स्टेलनेस टेल शेल से बना होता है जो इंसुलिटिंग मटेरियल से रैप होता है ब्लैक बॉक्स करीब 1100 डिगरी सेल्सिस तेंप्रेचर और पाली में 6000 मिटर अंगर तक डैमेज नहीं होता है ब्लैक बॉक्स अट्रसोनी फल्स रिलीज करता है जो सोना और ओडियो एपिपेंट से ट्रेस किया जा सकते हैं अगर एरक्राफ इसी वाटर मोटी में ट्रैश हुआ हो तो कॉक्पिट बॉइस रिकॉर्डर जिसमें एरक्राफ में बैठे पाइलेट्स के डिसकेशन, आटमेटिक कम्प्यूटर अनॉंसमेंट्स, पैसेंजर अनॉंसमेंट्स और रेडियो ट्रास्मिशन के आवाज रिकॉर्डर होता है कॉक्पिट की हर दो गंटी की रिकॉर्डिंग स्टोर होती है और आटमेटिकली बिलीटो कर फिर शुरू है यही कारण है कि प्रैश की बाद लैग बॉक्स का मेला ज़रू है हांकि क्रैश के रिजन पता चले और नियर कुचर में शेफ्टी करती है